Welcome to SHUKLA EDU POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA EDU POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बी द्वितीय वर्ष भूगोल के बारे में और जानेंगे कि भूगोल का जो द्वितीय प्रश्न पत्र होता है, जिसको हम भारत के भारत का भूगोल कहते हैं, यानी Indian Geography, तो Indian Geography से किस प्रकार से एग्जाम में प्रश्न बनते हैं उसको हम देखेंगे और किस तरह के प्रश्न बनते हैं, यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न कैसे होते हैं और, और जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं वो किस प्रकार से होते हैं। ठीक है, तो और कौन-कौन से प्रश्न होते हैं जो महत्वपूर्ण होते हैं, आने की संभावना जिनकी बहुत ज़्यादा होती है एग्जाम में, उन सभी प्रश्नों को हमने इस वीडियो के अंतर्गत समाहित किया। एकदम से पेपर के समान होगा, आप लोग कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा, सारे प्रश्नों को उतार लीजिएगा, लिख लीजिएगा और इन सभी प्रश्नों को आप लोग तब करिएगा जब मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दूंगा। उसके बाद में जब परीक्षा आपके एकदम से निकट होगी, नज़दीक होगी, तब आप लोग क्या करेंगे, अपना प्रैक्टिस करेंगे इस Model paper को देख करके। ठीक है, अभी देखिए पूरा Model paper देख लीजिएगा किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा, आपका डाउट सारा क्लियर हो जाएगा और आपको क्या होगा, एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि पेपर में अच्छे नंबर हमारे आ सकते हैं। ठीक है, आप अगर कभी नहीं पढ़े हैं कोई दिक्कत नहीं, ज्योग्राफी आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा। Indian Geography एकदम से आपको एकदम से उंगलियों पे, ठीक है, तो Indian Geography किस पे, उंगलियों पे नाचेगी आपके, ठीक, ध्यान रखेंगे इतनी बात। ठीक है, इससे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय विविधता में एकता को विस्तारपूर्वक स्पष्ट करिए। सभी वीडियो हमने बना रखा है, बताया गया है। किसी एक का सचित्र वर्णन विस्तारपूर्वक कीजिए। ठीक है, तो चित्र आपको भारत का मैप भी बनाना होगा। इसी प्रकार से और भी प्रश्न पूछा जाता है कि भारत की मिट्टियों मिट्टियां कैसी हैं, उनका प्रकार बताइए, वितरण बताइए, विशेषताएं बताइए उनकी। भारत में वनस्पति कैसे होती हैं उसका विवरण बताइए। भारत में जल विद्युत का उत्पादन कैसा होता है, ठीक है, जल विद्युत उत्पादन के में वितरण, जल विद्युत उत्पादन का वितरण कैसे है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको प्रश्न पूछा जाता है। हरित क्रांति क्या है, हरित क्रांति से क्या तात्पर्य है, हरित क्रांति भारत में आई थी उन्नीस सौ सड़सठ उन्नीस सौ उनसठ में, तो उसका क्या तात्पर्य है। भारत में अभ्रक उत्पादन कैसे हो रहा है, क्योंकि अभ्रक उत्पादन में भारत नंबर एक पर है, इसलिए पूछा जाता है प्रश्न। भारत में बॉक्साइट के उत्पादन से क्या संबंध है, ठीक है। भारत में गेहूं की कृषि के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का उल्लेख करते हुए उसका वितरण एवं उत्पादन की विवेचना कीजिए। इन सभी प्रश्न के जो उत्तर होंगे वो मैं एक एक जो है वीडियो के अंतर्गत देता रहूँगा और आपका पूरा सिलेबस इसी के अकॉर्डिंग कंप्लीट होगा। चैप्टर वन, चैप्टर टू इस प्रकार से आपके वीडियो मिले मिलेंगे। ठीक है, ध्यान रखेंगे, बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं, बस देखिए प्रश्न इस वीडियो में किस प्रकार से प्रश्न आते हैं एग्जाम में। ठीक है, तो एकदम से Model paper है, एकदम से ध्यान रखेंगे। यहाँ से लगभग आधे से अधिक प्रश्न पूछे जाएंगे एग्जाम में, एकदम से कंठस्थ कर लीजिए मेरी बात को, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, पेपर देने के बाद में आइएगा, उसके बाद में फिर से Model paper देखिएगा, पेपर अपना मिलाइएगा, उसके बाद में तब विश्वास करिएगा। अभी आप विश्वास कर लीजिए मेरे पे, उसके बाद में तब आप कहेंगे हाँ सर जी पे विश्वास किया था, अच्छा किया था। ठीक है, तो इसी बात पे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए सभी ग्रुप्स वगैरह में, अपने भाई दोस्तों के पास, बंधुओं के पास। बस यही आपसे एकदम तमन्ना है।
ठीक है। और यही आपसे जो है एकदम से रिक्वेस्ट के तरह तरह मैं बात कर रहा हूँ और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग क्या करें, चैनल को आगे बढ़वाएँ और हम आपको क्या करेंगे, आपका नंबर ज़्यादा बढ़वाएंगे आपके एग्जाम में। आपके पूरा फुल सपोर्ट मेरा रहेगा आप सभी के साथ, ठीक है। बीए में नंबर आपका कम नहीं आना चाहिए। बीए में जैसे हम लोगों को लगता है कि बीए में हम लोग कैसे पढ़ाई करते हैं, कॉलेज नहीं जा पाते या फिर बहुत सारी ऐसी कठिनाइयाँ होती हैं हमारे सामने होती हैं जिसके कारण से हम कॉलेज अटेंड नहीं कर पाते। कोई दिक्कत नहीं, कॉलेज एक भी दिन जाने की आपकी आवश्यकता नहीं, अगर नहीं जा रहे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नहीं गए हैं कोई बात नहीं है, आपको समझ में आएगी वीडियो जो मैं बताऊंगा चैप्टर वाइज, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला। देखिए मित्रों, आपके सामने यहाँ पे द्वितीय प्रश्न पत्र भारत का भूगोल यहाँ पे आ गया आपका कि भारत के भूगोल से किस प्रकार से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, किस कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं आखिरकार। देखिए खंड आ, खंड बा और खंड सा तीन खंडों में डिवाइड होता है आपका पेपर, आपको ये पता होगा। खंड आ से अति लघु उत्तरीय प्रश्न दस नंबर मतलब दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। खंड बा से आपके दस प्रश्न तो दिए होते हैं, लेकिन उनमें से केवल पांच प्रश्न ही करने होते हैं क्योंकि अथवा करके दिए होते हैं, ठीक है। खंड बा से जो कि लघु उत्तरीय फॉर्म में होते हैं, जिनको दो सौ शब्दों में हमको लिखना होता है। खंड आ वाले को पाँच पचास शब्दों में लिखना होता है एक एक प्रश्नों को। और खंड जो सा होता है उसमें आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को हम पाँच सौ शब्दों में लिखते हैं। पांच प्रश्न दिए होते हैं जिनमें से केवल दो प्रश्न करने होते हैं, ठीक है। सारा निर्देश हमने आपके सामने बता दिया। अब चलिए बात करते हैं पहला प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी को लेकर के यहाँ प्रश्न पूछा गया कि जलोढ़ मिट्टी क्या होती है। जलोढ़ मिट्टी क्या होती है? जलोढ़ मिट्टी देखिए, तो जलोढ़ मिट्टी के दो प्रकार होते हैं, खादर मिट्टी, बांगर मिट्टी, ठीक है। तो खादर मिट्टी, बांगर मिट्टी, ठीक है, नई एक पुरानी है, खादर एक नई है, ठीक है। तो देखेंगे पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है, एक नई जलोढ़ मिट्टी होती है। पुरानी वो होती है जिसमें जो है बाढ़ वगैरह नहीं आती है, पुरानी हो जाती है, जिस पर बाढ़ आती है, नई नई मृदा आती रहती है, वो नई जलोढ़ मृदा होती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इतनी बात। वो सारी बातें मैं बताऊंगा जब सिलेबस कंप्लीट होगा आपका, सारी बातें क्लियर होगी। प्रश्न देखिए अभी फिलहाल। दूसरा देखिए हरित क्रांति से क्या तात्पर्य, उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में हरित क्रांति आई थी, जिससे क्या हुआ था, जिससे क्या हुआ था, तो चावल और गेहूं की कृषि में क्या हुआ था, वृद्धि हुई थी। सबसे ज़्यादा कहाँ पे यहाँ देखने को मिला, पंजाब में आपने देखा होगा हरित क्रांति का ज़्यादा जो है प्रभाव है। इसलिए अगर बात की जाती भारत के संदर्भ में तो पंजाब राज्य गेहूं उत्पादन में प्रति हेक्टेयर के दृष्टि से नंबर एक पर है। तो प्रति हेक्टेयर के उत्पादन में पंजाब नंबर एक पर है भारत में। लेकिन अगर मैं बात करूं पूरे जो है सबसे ज़्यादा भंडारण किसके पास पास है, तो यूपी के पास सबसे ज़्यादा उत्पादन मात्रा में देखेंगे, मतलब मान लिया दस क्विंटल सौ क्विंटल अपने भारत में हो रहा है, मान लिया मान लिया सौ क्विंटल हो रहा है, सौ क्विंटल में कुछ नहीं होता, सौ क्विंटल हो रहा है तो उनमें से लगभग सबसे ज़्यादा जो मात्रा में होगा यानी बीस से पच्चीस क्विंटल वो इंडिया में ही होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि गरीबी को परिभाषित कीजिए। देखिए गरीबी को परिभाषित कीजिए, समाजशास्त्र में समाजशास्त्र में भी ये प्रश्न पूछा जाता है। तो गरीबी क्या है, एक समस्या है अपने इंडिया सोसाइटी की, भारतीय समाज की एक सबसे बड़ी समस्या क्या है, गरीबी यानी निर्धनता। तो उस लेक्चर गरीबी निर्धनता से संबंधित पूरा अपलोडेड है, इसमें गरीबी रेखा क्या होती है, बीपीएल कार्ड वगैरह सब बताया हमने उसमें, ठीक है, उसको देख लीजिएगा।
क्लियर हो जाएगा आपका। चौथा देखिए, प्रादेशिक असंतुलन क्या है? तो प्रादेशिक असंतुलन क्या है? यानी प्रदेशों के अंतर्गत मतलब संतुलन किस प्रकार से नहीं है, ठीक है, किस प्रकार से लोग नदियों के जल को लेकर के विवाद आए दिनों होता रहता है। तो ये सारी चीज़ें थी। प्रा, प्राकृतिक असंतुलन क्या है, मनुष्य और प्रकृति के बीच में संबंध है या नहीं है, जो इंटररिलेशनशिप थी उसमें किस प्रकार से चेंजेस आ रहे हैं धीरे धीरे। प्रकृति को मनुष्य जो मनुष्य है वो प्रकृति को नहीं समझ पा रहा है, जबकि प्रकृति मनुष्य को बनाए रखना चाहती है, लेकिन मनुष्य स्वयं ही प्रकृति के अनुरूप कार्य नहीं करता है, जिससे क्या होता है, उसका पतन निश्चित हो जाता है, उसका निरसन हो जाता है। प्रकृति उसका क्या कर देती है, निरसन कर देती है। अगला प्रश्न देखिए, नगरीकरण क्या होता है? नगरीकरण क्या होता है? नगरीकरण से औद्योगिकरण किस प्रकार से बढ़ता है? नगरीकरण क्या होता है? जब किसी क्षेत्र में क्या हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहने लगे, ठीक है, ज़्यादा से डेवलप एरिया हो, ठीक है, कोई नगर यानी सिटी जिसको बोलते हैं, नगरीकरण कैसे होता है उसको बताना था। दूसरे यहाँ पे जनसंख्या विस्फोट क्या है, माल्थस की थ्योरी आप यहाँ पे दे सकते हैं, माल्थस थ्योरी, ठीक है। जनसंख्या विस्फोट क्या होता है, माल्थस महोदय ने जो जनसंख्या है वो गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ती है, यानी एक दो चार आठ इस प्रकार से, मतलब कि किस श्रेणी में बढ़ती है, गुणोत्तर श्रेणी में। जबकि जो संसाधन है, यानी जो संसाधन उपकरण की वस्तुएँ हैं वो कैसे, वो एक दो तीन, यानी ये समांतर श्रेणी में, ठीक है, एक दो तीन चार, इनके बीच का डिफरेंस हमेशा एक ही होगा, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ये हो गई समांतर श्रेणी। जबकि गुणोत्तर श्रेणी होती है ए, जैसे एक है उसका दुगुना दो, दो का दुगुना चार, चार का दुगुना आठ, दुगुना सोलह, दुगुना बत्तीस, दुगुना चौसठ, दुगुना इसी प्रकार से, ठीक है, एक सौ चौबीस, एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, इसी प्रकार से इसे बढ़ता जाएगा। चौसठ दुगुना कितना होता है, साठ दुगुना एक सौ बीस और चार दुगुना आठ, एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो माल्थस की थ्योरी है कि जो मनुष्य हैं यानी जो जनसंख्या है वो एक दो चार आठ इस प्रकार से बढ़ती है, ठीक है, जबकि जो संसाधन है वो किस प्रकार से बढ़ते हैं, एक दो तीन चार इस प्रकार से बढ़ते हैं। मान लिया एक दिन में एक, एक जन, वृद्धि जनसंख्या की हुई तो एक संसाधन है उसके लिए, दूसरे दिन क्या होता है दो तो दो तो है, ठीक है, दो दिन तक सही, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन चौथे दिन चार आदमी हो जाते हैं, तीन संसाधन बचते हैं। पांचवें दिन मतलब चौथे दिन क्या होता है, आठ संसाधन हो जाते हैं। इसी प्रकार से देख सकते हैं आप, ठीक है, आठ और चार ही संख्या बचती है उनकी चौथे दिन, ठीक। तो यही आप देख सकते हैं कितनी जो है जनसंख्या बढ़ रही है, संसाधन क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, उपयोग की वस्तुएँ कम हो रही हैं, ठीक है, जनसंख्या में वृद्धि हो रही है दिन प्रतिदिन, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं, वो जनसंख्या विस्फोट क्या होता है, तो वही जनसंख्या विस्फोट ही हमने बताया आपको, ठीक है। हालाँकि उसको लिखने की प्रक्रिया के रूप में मैं वीडियो में बताऊँगा, अगले वीडियो में जब मैं बताऊँगा जनसंख्या विस्फोट में पूरा लेक्चर ही एक है, उस पर बनेगा वीडियो, देख लीजिएगा आप लोग। अगला देखिए, थार के मरुस्थल पर आपको टिप्पणी करनी थी पचास शब्दों में। अगला प्रश्न देखिए, भारत की वन नीति कैसी है उस पर लिखना था पचास शब्द में।
लिखना था क्या लिखना होगा आपको, इसी प्रकार से प्रश्न आएंगे। अगला प्रश्न आ सकता है पश्चिमी घाट को लेकर के। देखिए भारत में दो घाट होते हैं, एक पश्चिमी घाट एक पूर्वी घाट। ध्यान रखेंगे पश्चिमी घाट कौन सा है, ये है पश्चिमी घाट, ये है पूर्वी घाट, ठीक है। इसको क्या कहते हैं ईस्टर्न घाट, इसको वेस्टर्न घाट, ठीक है। इसको क्या कहते हैं ईस्टर्न घाट, इसको वेस्टर्न घाट। यहाँ पे देखिए यहाँ पे गुजरात राज्य है यहाँ पे ऊपर, ठीक है। एक मिनट फिर से मैं नक्शा बना दूं, देखें यहाँ पे गुजरात, यहाँ पे गुजरात है आपका, ठीक है। तो ये यहाँ पे समुद्र कौन सा है, ये वाला, ये है अरब सागर, ठीक है। ये क्या है, अरब का सागर है। ये क्या है, ये बंगाल की खाड़ी है, ये बंगाल की खाड़ी है, ठीक। ध्यान रखेंगे इतनी बात को। यहाँ पे कौन सा द्वीप वगैरह है, तो यहाँ पे है अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, यहाँ पे लक्षद्वीप समूह है, ठीक। लक्षद्वीप समूह ही एक सबसे बड़ा मूंगा का समूह भारतीय, मतलब भारत में सबसे ज़्यादा जो मूंगे की चट्टानों से बना हुआ है वो क्या है, यही है, ठीक है। लक्षद्वीप प्रवाल भित्ति से बना हुआ है, प्रवाल द्वीप है ये, ठीक। तो देखें गुजरात हो गया, उसके बाद में क्या है, गुजरात के बाद में क्या क्या है, छोटा सा कर्नाटक, कर्नाटक के बाद में क्या है, गोवा है, सॉरी यहाँ पे गोवा छोटा सा है। उसके बाद में फिर क्या है, कर्नाटक है, फिर उसके बाद में क्या है, केरल, फिर उसके बाद में यहाँ पे तमिलनाडु, फिर यहाँ पे क्या है, आंध्र प्रदेश है, फिर क्या है यहाँ पे क्या है, उड़ीसा होगा, ठीक है। उड़ीसा के बाद में फिर पश्चिम बंगाल, ठीक। ये सारे के सारे क्या है, ये, ये अब इसी पे यहाँ पे पर्वत है, ठीक है। अब यहाँ पे ये पर्वत होगा, यहाँ से यहाँ तक पर्वत है, ठीक है। अब इसी पर्वत पर, ठीक है, क्या होता है, इसी पर्वत पर क्या होता है, विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं। यहाँ पे पहाड़ियाँ हैं छोटी छोटी, उस पर विभिन्न प्रकार के जो है, जैसे केरल में देखेंगे यहाँ पे तो इलायची की पहाड़ी है, ठीक है, इलायची पहाड़ी उसका नाम ही है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, मसाले वगैरह अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो वही प्रश्न पूछा गया कि पश्चिमी घाट कहाँ पे है, इसको आपको किन कितने कितने राज्यों में पड़ता है, वो सारी चीज़ें आपको बतानी थी, हमने राज्य आपको बता ही दिए। देखिए अगला है काल बैसाखी। काल बैसाखी से ले, को लेकर के आपको पचास शब्दों में लिखना होगा एग्जाम में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है बा। देखिए अगला खंड है बा आपका। बा से देखिए पहला प्रश्न देखिए, हिमालय क्षेत्र का भौगोलिक वर्णन कीजिए। हिमालय का जो भौगोलिक वर्णन है यानी किस प्रकार से भौगोलिक वर्णन में आपका क्या आ जाता है, प्रादेशिक वर्णन में आपका आ जाता है, जिसमें हम नेपाल बांटते हैं कि ये नेपाल हिमालय है, कुमायूं हिमालय है, ये हो ये सब हिमालय। लेकिन उसके हिसाब से हम देखते हैं एक, एक हमने बांटा है कि ट्रांस हिमालय, शिवालिक हिमालय, लघु हिमालय, बृहत हिमालय यानी ग्रेट हिमालय जिसको बोलते हैं, एक ये हो गया। एक हम नदियों के हिसाब से बांटते हैं, ठीक है, कि यहाँ से काली नदी से तीस्ता तक, तीस्ता से कहाँ तक, दिहांग नदी तक होगा। हिमालय का वर्गीकरण जब करूँगा विस्तार से तब समझेंगे। अथवा करके आप लिख सकते हैं भारत की आकृति में विस्तार, भारत की आकृति कैसी है और उसका विस्तार कैसा। आकृति मतलब होता है कि भारत जो है यानी ऐसे मान लीजिए, ठीक है, तो ये भारत है, तो इसकी जो यहाँ से रेखा गुजर रही है वो सबसे ऊपर से यहाँ से जो अक्षांश रेखाएँ गुजर रही हैं, किन अक्षांशों के बीच में है, किन किन देशांतरों के बीच में है, ठीक है। तो आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट या फिर जो है ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये मैं बताऊंगा अक्षांशीय विस्तार, देशांतरीय विस्तार, कितनी सीमा पर जलीय सीमा लगती है भारत की, ठीक है, कितने में सबसे बड़ी जलीय सीमा जो है किस राज्य की है, तो गुजरात की है। सबसे ज़्यादा सीमा साझा किससे करता है इंडिया, किससे करता है, तो वो किससे करता है, बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है। अगर विदेशों की मैं बात करूँ तो बांग्लादेश से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं बात करूंगा जब भारत की बात करूंगा, भारत की अक्षांशीय विस्तार यानी भारत की अवस्थिति एवं विस्तार। तो ये पूछा गया भारत की आकृति कैसी है, तो भारत की आकृति कैसी है, त्रिभुजाकार है। ध्यान से देखेंगे त्रिभुजाकार भारत की आकृति है, ठीक है। उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, वो सारी चीज़ें आपको बतानी थी, 200 शब्दों में ही बतानी थी। अगला प्रश्न है कि एशिया और विश्व के संदर्भ में भारत, तो एशिया और विश्व के संदर्भ में भारत का क्या स्थान है, तो पहले एशिया के संदर्भ में बताएंगे, फिर एशिया क्या है, महाद्वीप है। दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, एशिया महाद्वीप है। दूसरे नंबर पर कौन सा है, अफ्रीका है, ठीक है। दूसरे नंबर पे कौन सा है, अफ्रीका है। तीसरे नंबर पे उत्तरी अमेरिका है, ठीक है। उसके बाद में चौथे नंबर कौन है, अफ्रीका है। उसके बाद में कौन सा है, उसके बाद में आपका क्या है, यूरोप, ठीक है, अंटार्कटिका। उसके बाद में उसके बाद में फिर क्या है, ऑस्ट्रेलिया, ठीक। तो ये सारे महाद्वीप हैं, ध्यान रखेंगे इतनी बात को। तो एशिया और विश्व के संदर्भ में भारत का क्या स्थान है इसको बता देना था, या फिर आप अगर ये नहीं जानते हैं तो आप बता सकते हो कि भारत में बॉक्साइट एवं अभ्रक का उत्पादन एवं वितरण किस प्रकार से, तो भारत अभ्रक में नंबर एक पर उत्पादन में है, ठीक। हमने बताया था ये प्रश्न बड़ा ही महत्वपूर्ण है। देखिए यहाँ पे तो ये प्रश्न जो है लगातार पूछे भी गए हैं एग्जाम में, जिन प्रश्नों को हमने यहाँ पे शामिल किया है वो प्रश्न पूछे भी गए हैं एग्जाम में। ऐसा नहीं कि प्रश्न पूछे नहीं गए, ये प्रश्न पूछे गए हैं और इनकी संभावना बहुत ज़्यादा है क्योंकि रिपीटेड प्रश्न है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इतनी बात को, ठीक। तो आपको ऐसे लिखना है, जैसे कि ये नहीं पता है तो इसको लिख दीजिएगा एग्जाम में, कोई ज़रूरी नहीं कि जो थोड़ा सा कम पता हो उसको बिल्कुल मत लिखिएगा, जो आपको पता हो कि यहाँ लिख ले जाएंगे, एक आध पेज लिख ले जाएंगे, उसी को टच करिएगा। अगला देखिए चौथा कि भारत में लौह इस्पात और सूती वस्त्र उद्योग विकास एवं वितरण में सहायक भौगोलिक कारकों का वर्णन कीजिए, ठीक है। अगर ये आपको नहीं पता है तो आप और भी प्रश्न लिख सकते हैं, अथवा करके यहाँ पे दिया है कि भारत के चीनी उद्योग का वर्णन आप कर सकते हैं। तो भारत में चीनी उद्योग का वर्णन आप करके बता सकते हैं कि यहाँ पे शुगर संस्था कहाँ पे है, जैसे नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, कानपुर में। राष्ट्रीय शर्करा संस्था कहाँ पे है, कानपुर में। यहाँ पे गन्ना बोया जाता है, उसके अंदर उसका निरीक्षण किया जाता है, चीनी के अलग अलग कागज बनाया जाता है, मतलब कि तमाम सारी चीज़ें प्रयोग होता रहता है यहाँ पे, ठीक है, एनएसआई में, कानपुर में, ठीक है। हम एनएसआई में गए हैं, वहाँ पे हमने देखा है, रहे भी हैं एनएसआई में, कोई नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट बढ़िया बना है, अच्छा खासा बना है, ठीक है। विदेशों से बच्चे आते हैं जो है नेपाल, भूटान, ठीक है, और दक्षिण भारत से, श्रीलंका से, यहाँ सबसे जो है लोग आते हैं यहाँ पे पढ़ने के लिए एनएसआई में, ठीक है।
अगला प्रश्न देखते हैं हम। अगला प्रश्न है तो आप चीनी उद्योग के बारे में विस्तृत रूप से समझा सकते हैं। चीनी उद्योग कहाँ कहाँ पे चीनी मिले, जैसे शुगर चीनी मिल हो, सॉरी बजाज हो गई, चिलवरिया है, और भी बहुत सारी चीज़ें हर एक क्षेत्र में आपकी चीनी मिल होगी, ठीक है। डालमिया है, और भी बहुत सारी चीनी मिल होगी आपके एरियाज में होगी, ठीक है। तो इन प्रकार से देखेंगे चीनी उद्योग से किस प्रकार से होता है। चीनी उद्योग जैसे बजाज है तो बजाज बिजली भी उत्पन्न करता है, ठीक है। किस प्रकार से सारी चीज़ें होती है वो प्रोसेस आपको पता होना चाहिए और मैं बताऊंगा भी, ठीक है। जब वो सारा लेक्चर सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेगा, एक एक टॉपिक में बताता चलूँगा तो क्लियर हो जाएगा वहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए, बड़ा ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न भी कि मैं जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कार, भौगोलिक कारकों की व्याख्या कीजिए। भारत में, सॉरी, भारत में जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों की क्या करिए, व्याख्या करिए, अथवा भारत में स्त्री साक्षरता की स्थिति का वर्णन कीजिए। साक्षरता मतलब होता है साक्षर होना, पढ़ी लिखी होना। ऐसा पढ़ी लिखी नहीं कि बी ए एम ए करके एकदम से डिग्री लेकर के बैठी हूँ, ऐसी पढ़ी लिखी कि जो लिखा हुआ पढ़ सके और जो चीज़ें मतलब किसी चीज़ के द्वारा बताई जा सके उसको समझ सके, यानी खुद लिख सकें और खुद सारी चीज़ें पढ़ के समझ सकें, ठीक है। तो जो पढ़ सके लिख सके उसी को साक्षर बोला जाता है। केरल में साक्षरता सबसे अधिक है, चौरानबे दशमलव छः परसेंट साक्षरता किसमें है, केरल में है, 2011 की जनगणना के अनुसार, ठीक। तो भारत में स्त्री साक्षरता साक्षरता कैसी है, भारत में स्त्रियां किस प्रकार से पढ़ रही हैं, उन उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। अगला देखिए, भारत में सूखाग्रस्त क्षेत्रों की पहचान की। सूखा कहाँ पे पड़ता है सबसे अधिक, राजस्थान में ही पड़ेगा, वृक्ष छाया प्रदेश है, ठीक है। साथ ही साथ कुछ दक्षिण भारत के भी ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे कर्नाटक के कुछ भाग ऐसे हैं जो क्या होते हैं, वृक्ष छाया प्रदेश पड़ते हैं। पर्वत के आर, मतलब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कौन सा पर्वत है, यहाँ पे, यहाँ पे कौन सा पश्चिमी घाट का पर्वत है, यहाँ पे पूर्वी घाट का पर्वत है, ठीक। तो क्या होता है, जब मानसून यहाँ से आता है तो मानसून क्या होता है, इसी के सहारे सारे ऐसे किनारे के निकल जाता है, कुछ ऐसे बीच से निकल जाता है, ठीक है, कुछ इस किनारे से निकल जाता है। जो यहाँ पे किनारे वाला एकदम स्थान बचता है वहाँ पे जो है पानी नहीं बरसता, तो ये सारे के सारे सूखाग्रस्त एरिया हो जाते हैं, ठीक है। उसी को वृक्ष छाया प्रदेश कहते हैं, जहाँ पे पानी ना बरसे तो वहीं पे क्या होता है, वृक्ष छाया प्रदेश हो गया वो, ठीक। तो वृक्ष छाया प्रदेश हर एक चीज का होता है। मान लिया जैसे भूकंपीय तरंगे जहाँ पे नहीं आती उसको भी वृक्ष छाया प्रदेश कहते हैं, तो वो पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ते हैं तो उसमें पता चलता है, ठीक है। चलिए, तो भारत में सूखाग्रस्त क्षेत्रों की पहचान करिए, अथवा दूसरा प्रश्न दिया था कि जनजातीय क्षेत्रों की समस्या क्या क्या चीजें हैं। जैसे पूर्वोत्तर राज्य में देखेंगे, पूर्वोत्तर सेवन सिस्टर जैसे हो गया असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, इन सब में क्या है, इन सब में किस प्रकार जनजातियां रहती हैं, जनजातियों की क्या क्या समस्याएं हैं उनको आपको बताना है, ठीक है। जो जो जनजातीय क्षेत्र हैं उनकी क्या क्या समस्याएं होती हैं, ठीक है, इसको आपको क्या करना है, समझा देना है। कितने शब्दों में, 200 शब्दों में। अगला देखिए खंडसा है, किन्हीं दो प्रश्न के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर उत्तर कितने शब्दों में, 500 शब्दों में होना चाहिए। चलिए बात करते हैं इन प्रश्नों की, ठीक है। इनमें से केवल दो प्रश्न करने हैं और इनमें से आपको प्रश्न ऐसे करने हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं। ये दो प्रश्न होते हैं और दोनों में अच्छे खासे नंबर मिलते हैं।
इसलिए हमें लगता है कि सबसे पहले यही प्रश्न आपको करने चाहिए। उसके बाद में फिर कौन से आप आते लघुत्तरीय कर लीजिएगा, उसके बाद में बीच में लघुत्तरीय करिएगा, एक आध छूट भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, प्रयास करिएगा, ठीक है, छोटे छोटे बाद में भी हो जाएंगे। पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे, भारत गरीब लोगों का धनी देश है, व्याख्या कीजिए। भारत में भले ही लोग गरीब रहते हैं लेकिन क्या है, विविधता में एकता है। भारत में क्या है, विविधता में एकता है, ठीक है। सॉवरेनिटी यूनिटी है इंडिया में, कैसी है, जो है विविधता में भी एकता है। भारत में क्या है, विविधता में एकता है, अलगाववादी विचारधारा भी है। भारत में विभिन्न विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, जैन, बौद्ध धर्म इत्यादि लोगों के रहते हैं, इत्यादि धर्मों के लोग रहते हैं, बहुत सारे जनजातीय क्षेत्र के लोग रहते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग कैसे हैं, एक हैं। इसलिए कहा गया, पूछा जाता है ये प्रश्न, ये कथन है कि भारत क्या है, गरीब लोगों का धनी देश है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो इसमें आप तमाम प्रकार की व्याख्या कर सकते हैं, इस बात की पुष्टि मैं अपने वीडियोस में करता रहूँगा। अगला प्रश्न है कि भारत में वनों का क्या महत्व है। तो भारत में वन का क्या महत्व है, वन जैसे वन तमाम प्रकार के भारत में पाए जाते हैं, उनका क्या क्या महत्व है दैनिक जीवन में भी और जो है पूरे परिवेश में देखेंगे तो क्या क्या महत्व होता है कि वन का, जिससे क्या होता है, वन से क्या होता है, वन से बहुत सारी प्रकार की हमको क्या मिलती है, वनस्पतियाँ मिलती हैं, ठीक है। उसके बाद में वन से हमको क्या मिलती है, अच्छा स्वास्थ्य मिलता है। कैसे मिलता है, क्योंकि ऑक्सीजन होते हैं, पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और क्या करते हैं, ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं, उत्सर्जित करते हैं, ठीक है। वही ऑक्सीजन हम क्या करते हैं, अवशोषित करते हैं और क्या उत्सर्जित करते हैं, तो हम कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। तो फिर वही पेड़ पौधे ग्रहण कर लेते हैं, तो ये प्रक्रिया चलती रहती है। तो पेड़ पौधे होंगे, किसमें होते हैं पेड़ पौधे, वन में होते हैं। अगर वन नहीं होंगे तो क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी, जैसे क्या होगा, वैश्विक तापन बढ़ेगा, वातावरण का ताप बढ़ेगा। जब वातावरण का ताप बढ़ेगा तो इससे क्या होगा, वैश्विक तापन बढ़ेगा, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। की समस्या बढ़ेगी मित्रों, तब क्या होगा, जब ग्लोबल वार्मिंग की समस्या बढ़ेगी तो क्या होगा, समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा, क्योंकि ग्लेशियर पिघलेंगे। ग्लेशियर क्या होता है, ग्लेशियर को हम हिंदी में हिमानी कहते हैं। हिमानी बर्फ के बड़े बड़े पहाड़ होते हैं। जब वो पहाड़ बड़े बड़े जो होते हैं, जब उस, उसमें गर्मी लगेगी तो क्या होंगे, वो पिघल जाएंगे। और बर्फ़ पिघलने के बाद में क्या बनती है, आपको पता होगा, बर्फ़ पिघलने के बाद में जल बनता है। और जब वही जल क्या होगा, मान लिया गंगा नदी कहाँ से निकलती है, गंगा नदी गोमुख से निकलती है। गोमुख कहाँ पे पड़ता है, पहाड़ी एरिया में पड़ता है। वो सारे सारे किस में निकलते हैं, ग्लेशियर से निकलते हैं। गंगा गोमुख से निकलती है और गोमुख के किस ग्लेशियर से, तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है गंगा, ठीक है। तो गंगोत्री ग्लेशियर मान लिया गर्मी ज़्यादा पड़ी, पिघलने लगी, गंगा नदी से क्या होगा, जल ज़्यादा मात्रा में बहेगा। जब गंगा में ज़्यादा जल आ जाएगा तो गंगा में जल बहते बहते क्या होगा, बहुत ज़्यादा जल होगा। तो बह करके कहाँ पे गिरेगा, तो गंगा नदी यहाँ से ऐसे बह करके ऐसे आती है और कहाँ पे गिरती है, तो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, पश्चिम बंगाल में। यहाँ पे सुंदरबन का डेल्टा बनाते हुए बांग्लादेश में जाकर के पद्मा कहलाती हुई जाकर के कहाँ अपना जल गिरा देती है, तो कहाँ पे गिराती है, कहाँ पे? बंगाल की खाड़ी में गिराती है। और जब बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देगी तो क्या होगा? वहाँ का समुद्र का क्या होगा? जल स्तर बढ़ेगा। इसी प्रकार से गंगा जैसी बहुत सारी नदियाँ भारत में हैं और इसी प्रकार से बहुत सारी नदियाँ पूरे संसार में भी हैं। नील नदी, अमेजन नदी, ठीक है, इन सभी अमेजन नदी दुनिया में सबसे ज़्यादा जल धारण करने की क्षमता के हिसाब से सबसे ज़्यादा जल है उसमें। अब ये सब नदियों का जल क्या होगा? नदियाँ भर जाएँगी पूर्ण रूप से तो जल क्या होगा? समुद्र में गिरा देंगे, जिससे क्या होगा? समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा। जब समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा तो क्या होगा? जो छोटे मोटे द्वीप हैं वो क्या होंगे? डूबने लगेंगे। और जब डूबने लगेंगे तो क्या होगा? भाई अशांति फैलेगी, बहुत सारा जो है लोग मरेंगे, जनधन हानि होगी। तो ये सारी चीज़ें किससे होंगी? केवल एक क्या करने से? वन के कारण से। वन का अगर महत्व नहीं समझे आप तो इतनी सारी कंडीशन आपके सामने आ सकती है, हमने बताई जो आपके सामने, ठीक है। एक दूसरे से क्या है? लिंक है। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया था कि भारतीय कृषि की अभिनव प्रवृत्तियों की विवेचना करिए, मैं बताऊंगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, भारत के विदेशी व्यापार की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी, इनका वर्णन करना था, करना होगा आपको। उत्तर प्रदेश के भौगोलिक अध्ययन पर एक लेख लिखिए। उत्तर प्रदेश के भौगोलिक अध्ययन क्यों पूछा गया? क्योंकि उत्तर प्रदेश में गंगा जैसी नदियां जब बहती हैं, यहाँ पे कैसा निर्माण, जलोढ़, नई जलोढ़ मृदा यहाँ पे निर्माण हुई है, तो इसीलिए उत्तर प्रदेश से प्रश्न पूछा गया, ठीक। तो इतने प्रश्न बड़े ही महत्वपूर्ण थे जो आपके सामने हमने रखे, और ये प्रश्न जो है हालांकि एग्जाम में पूछे भी गए हैं। प्रीवियस ईयर एग्जाम का जब पेपर आप उठा के देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेंगे भी ये प्रश्न, और 2021 की परीक्षा में आएंगे ये प्रश्न, ठीक है। ध्यान से इस बात को नोट भी कर लीजिएगा कि हाँ हमने कहा था कि आएंगे तो बिल्कुल आएंगे, उसमें कोई दो राय की बात नहीं है। इस, इन प्रश्नों को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जब, अ, चैप्टर सारी चीज़ें कर रहे होंगे हम तो उसमें सारी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।